लेकिन ट्रूडो ने क्या करा? ट्रूडो ने, क्योंकि ट्रूडो को पता है कि वो चुनाव हारने वाला है, वो बारूद की सुरंगें बिछा रहा है अगले बंदे के लिए। अगर कनाडा को भी लाहौर बनाना है तो फिर ऐसा, ऐसी बात कर लेते हैं कि साहब कनाडा को एक काम करते हैं, लाहौर हर जगह ये ठीक नहीं लगता यार। ये पूरी चीज कि मैं तुमसे बेहतर हूं और मैं स्वर्ग जाऊंगा और तुम स्वर्ग नहीं जाओगे, ओ भैया कोई नहीं जा रहा स्वर्ग यार। ये सब मार्केटिंग की स्ट्रेटजीज है। मैं पढ़ा लिखा बंदा हूं, मुझे मत समझाओ। और फिर सरकार कहती है कि हमने तो हर साल अरबों डॉलर खर्च करे, अरबों डॉलर खर्च करे तो वो सड़क में पेड़ के नीचे ये छोटी सी दुकान लगा के दो टायर लेके क्यों अपनी दुकान लगा के बैठा है वहां पे यार? अगर वो कनाडा का पूरा चरित्र चेंज करना चाहता है तो वो, वो कनाडा नहीं है जिसमें बेहतर स्थिति बनाने के लिए लोग गए थे। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं The Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, जब नेता चुनाव हारने वाला होता है या फिर नेता के अंदर बहुत ज्यादा आग होती है, बड़ी भूख होती है कि मुझे चुनाव जीतना है, तो फिर नेता वादे करता है। फिर वो वादा 300 यूनिट फ्री बिजली का ही क्यों ना हो। इसी प्रकार का एक ऊल जलूल वादा जस्टिन ट्रूडो ने कनाडा में कर दिया। Mortgage होता है ना, जब आप, आप, आप घर खरीदते हैं तो फिर आप बैंक से पैसा लेते हैं, तो घर गिरवी रहता है एक किस्म से, बैंक के पास कागज रहते हैं। जब आप पूरा लोन चुका लेते हैं फिर कागज आपको मिल जाता है। यही प्रोसेस दुनिया भर में होता है, भारत में भी, कनाडा में भी, अमेरिका में भी, क्योंकि कुछ ना कुछ तो कोलैटरल चाहिए भाई बैंक को, राइट? कुछ ना कुछ कोलैटरल चाहिए, बिना उसके कैसे पैसा दे देगा, फिर तो पर्सनल लोन हो गया वो। तो होम लोन में ऐसा होता है, mortgage होता है। लेकिन ट्रूडो ने क्या करा? ट्रूडो ने, क्योंकि ट्रूडो को पता है कि वो चुनाव हारने वाला है, वो बारूद की सुरंगें बिछा रहा है अगले बंदे के लिए। जो अगला कैंडिडेट बना, उसको यह पता है कि मैं हारने वाला हूं, कहीं ना कहीं वो जीतने की कोशिश कर रहा है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि नेता अंत तक जीतने की कोशिश करता है, वो फाइट मारता है, जस्टिन ट्रूडो भी फाइट मार रहा है। लेकिन दोस्तों उसको यह बात पता है कि अब उसका खेल खत्म हो गया, क्योंकि उसकी पॉलिसीज ऐसी हैं। अब यह बेचारा है बारूद की सुरंगें। यही काम इमरान खान नियाजी ने पाकिस्तान में करा था। इमरान खान ने बोला तेल सस्ता कर दो, जबकि आईएमएफ ने बोला था कि तेल महंगा करो, क्योंकि आईएमएफ ने पैसे दिए थे भाई। उसने बोला नहीं तेल सस्ता करो, ये करो। उसने इतना ज्यादा कर दिया, इतना ज्यादा कर दिया, जब इमरान खान को पता लगा कि उसकी गद्दी जाने वाली है, अब वो प्रधानमंत्री नहीं रहेगा, तो आखिरी एक महीने में उसने इतनी बारूद की सुरंगें बिछा दी कि जब दूसरा प्रधानमंत्री आया और उसको मजबूरन जब दाम बढ़ाने पड़े तो लोगों ने बोला देखो इमरान खान कितना ईमानदार है, पैसे नहीं खाता था इसलिए सस्ता है, दूसरा वाला पैसे खाता है इसलिए मैं ये गेम कर दिया इमरान खान ने, राइट। यही चीज जस्टिन ट्रूडो कर रहा है। अब जस्टिन ट्रूडो लाया है halal mortgage, यानी कि इस्लाम में दोस्तों क्या होता है, इस्लाम में ना आप ब्याज नहीं ले सकते, ब्याज को हराम माना जाता है इस्लाम में।
मुस्लिम मुल्कों में चलता है ज्यादातर ब्याज। शराब को भी हराम माना जाता है, शराब भी पी जाती है दबा के। मेरे खुद जान पहचान के हैं, मेरे मुस्लिम दोस्त हैं, टिका के पीते हैं। मैं तो पीता पाता नहीं, टिका के पीते हैं, ठीक है। तो ये सब कहने की बातें हैं। एक आइडेंटिफाई कर रखा है सुअर, जिसको नहीं खाएगा कोई भी मुसलमान नहीं खाएगा। ज्यादातर मैंने देखा है कि 99% मना कर देते हैं सुअर के लिए। बाकी सारी चीजें जो इस्ला-, इस्लाम में कई सारी चीजें हैं यार जो हराम बोल रखी हैं, ये थोड़ा ना मान रहे हैं। मैं सारा मुसलमानों की बात नहीं कर रहा, जिनको मैं जानता हूं मैं उनकी बात कर रहा हूं। I am only talking about my own people, जिनको मैं समझता हूं, जिनको मैं जानता हूं, जिनके साथ बचपन में पढ़ा, वो शराब भी पीते हैं, ब्याज पे पैसा देते भी हैं, ब्याज पे पैसा लेते भी हैं, सारे काम धंधे चल रहे हैं। ये जो mortgage वाला मामला है, ये क्यों करा Justin Trudeau ने, इसमें है क्या? देखिए, जैसा मैंने बोला कि इस्लाम में ब्याज मना है, इस्लाम में बोला है कि ब्याज तुम ले दे नहीं सकते, ये हराम है, ठीक है। अब इसने बोला कि अगर किसी को, इसने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सेटअप कर दिया कनाडा में, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इस प्रकार के सेटअप कर दिए कि कोई भी मुस्लिम जाएगा उस खास बैंक में जो आइडेंटिफाइड है, वहां पे, वहां पे उसको ब्याज नहीं लगेगा, वो इंटरेस्ट फ्री वहां से लोन दे सकता है। हाँ, एक पैसा डिडक्ट होगा जिसको प्रॉफिट, क्योंकि प्रॉफिट जो है, मुनाफा जो है, उसको हराम नहीं बोला है, ब्याज को हराम बोला है। ऐसा क्यों है दोस्तों? क्योंकि उस टाइम पे जब इस्लाम आया था दुनिया में, चाहे भारत का समय हो, चाहे सऊदी अरब का हो, चाहे दुनिया में कहीं का भी हो, जब लोग पैसा उठाते थे किसी सूदखोर से तो इतना सूद ले लेता था कि जन्म जन्मांतर उसके बेटे, उसके बच्चे, उसके बच्चे, उसके बच्चे कहते थे, सिर्फ सूद जो था ना, सूद, सूद देते चले जाते थे और असल वहीं पे खड़ा रहता था। भारत में भी ऐसा हुआ है। तो उस जमाने में उस परिप्रेक्ष्य में बोला गया था कि साहब सूद नहीं चलेगा, क्योंकि सूदखोरी से बंदे मर जाते हैं, परिवार खत्म हो जाते हैं। यहां तक बात तो मुझे समझ में आती है, लेकिन कनाडा जैसा मुल्क जो कि डेमोक्रेसी है, यहां पे इस अपीजमेंट की जरूरत क्यों पड़ी? ये अपीजमेंट है, राइट? वहां पे मुस्लिम्स ने बोला हमें एक अपना पैरेलल सिस्टम चाहिए। मुझे एक बात समझ, और मैं कोई कम्युनल आदमी नहीं हूं बिल्कुल, और ना मैं चाहता हूं कि कोई भी मुझे ऐसा समझे कि मैं कोई कम्युनल बात कर रहा हूं। मेरी हर समय लड़ाई दोस्तों रही है बराबरी के लिए, कि सब बराबर है। It can't be that some are more equal than the others. क्या होता है इससे? फसाद फैलता है समाज में, सोसाइटी में फसाद फैलता है। अब इन्होंने यह बोल दिया है कि साहब यहां पे halal mortgage होगा। क्यों होगा यार? ये कनाडा है, कनाडा एक सेक्युलर मुल्क है, राइट? कल कनाडा में दस हजार हिंदू सड़क पे आ जाएं उदाहरण के लिए, और ये बोलें कि साहब कनाडा में या जहां पे उनके ऑफिस हैं, उनके ऑफिस के दायरे 500 मीटर के दायरे में मंगलवार को नॉन वेजिटेरियन फूड नहीं बिकेगा। हमारा मंगल है, होता है ना, लोग मनाते हैं मंगल, हमारा मंगल है, अंडा वंडा कुछ नहीं बिकेगा वहां पे। कैसा है, कैसा हो सकता है भाई? आप अपने, अगर आप मुस्लिम हैं और आप कनाडा में रहते हैं और अगर आप किसी इस्लामिक देश से आए हैं, अगर आप किसी डेमोक्रेटिक कंट्री से आए हैं, तो वहां पे वैसे भी ये सब नहीं होता, halal mortgage ये ड्रामा तो होता नहीं है, राइट? और अगर आप किसी इस्लामिक मुल्क से आए हैं जहां पे शरिया नाफिज थी और वहां पे halal था या halal mortgage का अवेलेबिलिटी थी इस फैसिलिटी की, तो आप उस इतने बेहतरीन, इतने अजीम मुल्क को छोड़ के कनाडा क्यों आए? अगर कनाडा को भी लाहौर बनाना है तो फिर ऐसा ऐसी बात कर लेते हैं कि साहब कनाडा को एक काम करते हैं, लाहौर। हर जगह ये ठीक नहीं लगता यार। This pushing against a society, pushing against social norms, ये दोस्तों कुछ नहीं है। Justin Trudeau तो है बेवकूफ का बच्चा, ठीक है। यही कॉम्प्रोमाइज इसने पहले खालिस्तानियों के साथ करा था, यही कॉम्प्रोमाइज करा था इसने खालिस्तानियों के साथ। इसने खालिस्तानियों को बोला ठीक है तुम ये सीट ले लो, ये सीट ले लो, तुम ये, वो जगमीत सिंह जो है हार्डकोर टेररिस्ट है जगमीत सिंह, ठीक है, हार्डकोर खालिस्तानी, हार्डकोर खालिस्तानी। आप उसको देखो, उसके वर्ड सुनो, आपको पता लग जाएगा खालिस्तानी है, उसकी जबान से आपको पता लग जाएगा खालिस्तानी। आपने ऐसे लोगों को बढ़ावा दिया। अब आप कह रहे हैं कि halal mortgage होगा। कनाडा किस प्रकार से एक फर्स्ट वर्ल्ड इकोनॉमी बना, कोई बताएगा मुझे? क्योंकि कनाडा ने बोला कि ये एक मेरिटोक्रेसी है, सबके लिए एक कानून है, यहां पे सेक्युलरिज्म है और यहां पे कुछ ऐसी चार पांच चीजें हैं जिसको हम लेके आगे चलेंगे, ये हमारे फंडामेंटल्स हैं। जब आप ऐसे फंडामेंटल्स को कॉम्प्रोमाइज करेंगे तब दिक्कत होगी। भारत में भी ऐसा होता था दोस्तों, halal mortgage नहीं, भारत में पहले सरकार पैसे देती थी कि आप हज के लिए जा सकते हैं। एक्चुअल में क्या है मैं आपको बताता हूं, यह भारत में भी तुष्टिकरण की राजनीति ने बहुत नुकसान पहुंचाया है। अब मैं आपको बताता हूं, इसमें बड़ी अजीब सी बात है, और यह मैं मुसलमान भाई बहन जो देख रहे हैं ना, मैं उनको बता रहा हूं। अगर आप मेरी बात सुने और एक खास परिप्रेक्ष्य में, खास कॉन्टेक्स्ट में मेरी बात समझें, तब मैं आपको बताता हूं ये बात। और यह बात मैं अपने मुसलमान भाई बहनों से कह रहा हूं। एक जमाने में हज की सब्सिडी मिलती थी कि आप हज के लिए जाओगे तो आपको इतना पैसा मिलेगा, ये होगा वो होगा, पूरा सस्ता पड़ता था हज जाना। पहली बात, पहली बात, कुरान में यह कहीं नहीं लिखा है कि आप किसी से पैसे लेके हज जाओ। कुरान साफ साफ कहता है कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो जिंदगी में एक बार हज जाओ। साफ सीधी बात है, अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो जिंदगी में एक बार जाओ, और अगर आप नहीं अफोर्ड कर सकते, आप बहुत गरीब हैं, आप नहीं जा सकते, तो कोई बात नहीं। अल्लाह आपको जज नहीं करेगा कि यार ये क्यों नहीं आया हज के लिए। हां, जज वो तब कर सकता है कि जब तुम्हारे पास सारा पैसा था, सारे सुख साधन थे, तब तुम नहीं गए, तब गलत है। लेकिन अगर तुम नहीं अफोर्ड कर सकते कोई बात नहीं। पुरानी सरकारों ने क्या करा, बोला कि नहीं जो भी मुसलमान जाएगा हम इतना पैसा देंगे, काफी लोग गए हज, चलो कोई बात नहीं।
यहां पे अगर Major Gaurav Arya ये बोल दे कि यार पैसा मिलना चाहिए हिंदू को अगर उसको श्री अयोध्या जाना है, पैसा मिलना चाहिए हिंदू को, या वो वैष्णव माता जाना चाहता है, या वो तिरुपति जाना चाहता है, या वो कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए जाना चाहता है, तो फिर Major Gaurav Arya कम्युनल बन जाएगा। इसने बात कैसे कर दी यार? यही मैं बात कह रहा हूं ना, बात बराबरी की हो, बात हर समय बराबरी की होनी चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि मेरा धर्म इस्लाम से बेहतर है या क्रिश्चियनिटी से बेहतर है, मेरा धर्म मे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता यार। मैं हिंदू हूं, मैं सनातनी हूं, मुझे दो रुपए का फर्क नहीं पड़ता। आप अपना मानो, हम अपना मानेंगे। ये पूरी चीज कि मैं तुमसे बेहतर हूं और मैं स्वर्ग जाऊंगा और तुम स्वर्ग नहीं जाओगे, ओ भैया कोई नहीं जा रहा स्वर्ग यार। ये सब मार्केटिंग की स्ट्रेटजीज है। मैं पढ़ा लिखा बंदा हूं, मुझे मत समझाओ, ठीक है। तो मैंने आपको दो पॉइंट बताए, अब मैं तीसरी बात पे आता हूं, ठीक है। तीसरी बात पे मैं आता हूं। सच्चर कमीशन की आप रिपोर्ट पढ़ो, आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। और यह कहा गया है कि जितनी भी इंडिया में रिलीजन्स और कास्ट्स हैं, सबसे नीचे सोशल डेवलपमेंट जो है वो मुसलमानों का है इंडिया में। लेकिन सरकार कहती है हमने तो लाखों करोड़ों खर्च करे। कांग्रेस सरकार ने भी यही गाना गाया कि हमने लाखों करोड़ों खर्च करे, लाखों करोड़ों खर्च करे, हमने हर साल इतना। अरे भाई, अगर तुमने मुसलमानों पे इतने पैसे खर्च करे तो वो गरीब क्यों है, ये बता दो मुझे। या तो तुम झूठ बोल रहे हो कि तुमने मुसलमानों पे खर्च करे, या फिर और झोल है। दोस्तों सच बात यह है कि मुसलमानों पे खर्च करे गए, अगर मैं डॉलरों में बताऊं तो अरबों डॉलर खर्च करे गए हर साल। अब पहुंचे क्यों नहीं नीचे तक? तो फिर वो पुरानी गजल है ना कि बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी, है ना। वक्फ बोर्ड का क्या झोल है ये समझ लो, जो मुसलमान लीडर हैं उनका क्या झोल है ये समझ लो। इस पूरे सरकार की नीतियों से कुछ मुसलमान परिवार, कुछ चंद मुसलमान परिवार बहुत अमीर बन गए और वो बन गए भारत के मुसलमानों के ठेकेदार। ये कनाडा में भी यही काम हो रहा है। अभी मैं आपको बताता हूं कनाडा में क्या हो रहा है। मैं वापस कनाडा पे जाऊंगा, आप सोचेंगे मेरे साहब कहां आप इंडिया में घुसा दिया, अब तो कनाडा की बात कर रहे थे। मैं आपको बताता हूं होता कैसे है पूरा पॉलिटिकल गेम। आपने मुसलमानों को खुश कर दिया, आपने उनके लिए स्कूल नहीं बनाए, आपने उनके लिए कॉलेज नहीं बनाए, आपने ये नहीं बोला कि इसके बच्चे बच्चे डॉक्टर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, आईएएस आईपीएस बनेंगे, आर्मी में अफसर बनेंगे, साइंटिस्ट बनेंगे। आपने बोला नहीं, आपने बस इनके नेताओं को बोला कि तुम्हें पैसा मिलता रहेगा, तुम्हारा कट तुम्हारे पास आता रहेगा। नेता ने बोला ठीक है, देखो कोई बात नहीं, बिल्कुल कोई बात नहीं है, बिल्कुल फिक्र मत करो, एक काम करो, इनको बोलो कि हम तुम्हें डिस्काउंट दे देंगे हज में, मैं हिजाब की बात कर देता हूं, मैं नमाज की बात कर देता हूं, मैं ये बात कर देता हूं कि इस्लाम खतरे में है, कहानी खत्म।
अब जो भी आदमी थोड़ा सा, मैं मानता हूं हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख, ईसाई हो, जो गरीब होता है ना, वो हल्का सा जज्बाती होता है, क्योंकि he is facing a lot of problems, he is facing a lot of problems in life, वो इमोशनल आदमी हो जाता है। आपने मुसलमानों को इमोशनल कर दिया और फिर वहां से शुरू हुई तुष्टिकरण की राजनीति। और फिर सरकार कहती है कि हमने तो हर साल अरबों डॉलर खर्च करे, अरबों डॉलर खर्च करे तो वो सड़क में पेड़ के नीचे ये छोटी सी दुकान लगा के दो टायर लेके क्यों अपनी दुकान लगा के बैठा है वहां पे यार? तुमने तो अरबों खर्च कर दिए, अरबों हैं कहां? दिखे तो वो दिखते नहीं है। दोस्तों समझने वाली बात है। अब ये Justin Trudeau क्या कर रहा है, मैं वापस आपको फिर मैं आपको लेकर आऊंगा उत्तर प्रदेश, योगी जी पर भी लेकर आऊंगा अभी, पर वापस चलते हैं दोस्तों कनाडा। ये चाह क्या रहा है Justin Trudeau? इसके दो काम हैं यहां पे। एक्चुअली क्या है कि जितने भी वहां पे खालिस्तानी हैं सबके सब तो भारत से आए हैं, और खालिस्तानी हैं वहां पे पर इतने ज्यादा नहीं हैं, हैं अच्छी मात्रा में हैं, और कई सीट्स हैं जो खालिस्तानी इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। यह बात भी सच है, उनके पार्लियामेंट की सीट्स की बात कर रहा हूं, वो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। लेकिन वहां पे एक बड़ी सॉलिड मुस्लिम पॉपुलेशन है, बड़ी सॉलिड मुस्लिम पॉपुलेशन है। लेकिन एक बात बताइए, जो मुस्लिम पॉपुलेशन वहां पे आई है वो कनाडा एक सेक्युलर डेमोक्रेटिक कंट्री है, उसकी सिटीजनशिप लेने आई है ना? क्यों लेने आई है? भारत से जो बंदा जाता है, मैं कहता हूं भारत से एक हिंदू जाता है, let's talk about Hindus, अभी हिंदुओं की बात करते हैं। भारत से जो हिंदू जाता है और भारत से वो हिंदू पहुंचता है कनाडा, वो क्यों जा रहा है कनाडा? क्योंकि वो चाहता है कि उसके हालात बेहतर हों, राइट? वो ज्यादातर इकोनॉमिक रीजंस या प्रोफेशनल रीजंस के लिए जा रहा है, या किसी का परिवार है, परिवार को ज्वाइन करने जा रहा है, इमोशनल रीजन भी हो सकते हैं, राइट? पर उसका परिवार वहां पे क्यों गया? अगर परिवार उसका गया, और ये क्यों गया? क्योंकि उसको लगता है कि कनाडा मुझे ऐसी अपॉर्चुनिटीज देगा, ऐसे मौके देगा कि मेरे और मेरे परिवार की जिंदगी बेहतर हो जाएगी। समझ रहे हैं दोस्तों? परिवार की खुद की जिंदगी बेहतर करने के लिए आदमी माइग्रेशन करता है, आदमी इमिग्रेशन करता है, और आदमी चला जाता है यहां से वहां, आदमी आदमी औरत कोई भी हो। लेकिन वो जो कनाडा है, वो कनाडा का कोई अगर बड़ा नेता, यहां पे Justin Trudeau, अगर कनाडा का वेरी कैरेक्टर चेंज करना चाहता है, अगर वो कनाडा का पूरा चरित्र चेंज करना चाहता है, तो वो, वो कनाडा नहीं है जिसमें बेहतर स्थिति बनाने के लिए लोग गए थे। वो चेंज हो जाएगा कनाडा, आप उसको पाकिस्तान बना रहे हैं। जब आप मजहब को सियासत के साथ मिला देंगे, राइट? भारत में India is a very religious country, Hindu Muslim बहस होती रहती है यहां पे परमानेंटली। जब से मैं पैदा हुआ तब से देख रहा हूं हिंदू मुस्लिम बहस होती है।
लेकिन यहां पे ऐसा नहीं है कि ये बैंक मुसलमानों के लिए, ये बैंक हिंदू, सिखों और ईसाइयों के लिए, ऐसा नहीं है भारत में। अगर उज्ज्वला योजना के तहत गैस जाती है तो मुसलमान के घर पे भी जाएगी, अगर टॉयलेट बनेगा तो हिंदू, सिख, ईसाई, मुसलमान के घर पे भी बनेगा, अगर बैंक के खाते खुलेंगे तो सबके लिए बराबर खुलेंगे। You can't have an alternative system in the country. ये जो कनाडा ने करा है ना दोस्तों, अभी तो ये कह रहे हैं, देखिए वेयर डज इट स्टॉप। चलो halal रेस्टोरेंट है, ये तो हर चीज में आप halal करना चाहोगे फिर इसका तो कोई, ये आप यूट्यूब पे जाइए आपको वीडियोस दिखेंगे halal पानी की, और पानी की बोतल कैसे halal रखी भाई, पानी की बोतल कैसे halal हो सकती है? halal का मतलब क्या है? halal का अगर मैं इंग्लिश में उसको ट्रांसलेट करूं, halal मतलब दैट विच इज परमिटेड, जिसकी इजाजत है या जिसकी इजाजत नहीं है, वो हराम हो गया, वो गलत हो गया, ये सही हो गया। यही तो है। मुस्लिम भाई बहन बताएं अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूं तो। ओ भाई, आप एक पैरेलल बैंकिंग सिस्टम कनाडा में खड़ा, मुझे तो कभी जाना नहीं कनाडा, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे कहीं, मैं कई बार बता चुका हूं, लोग कहते हैं साहब आप ऐसा बोलेंगे तो फिर आप यहां पे आपको अलाउड नहीं होगा। मैं दिल्ली जाके खुश नहीं हूं यार, मैं नोएडा में रहता हूं, मैं दिल्ली जाके, मैं डीएनडी पार करके खुश नहीं हूं, मजबूरी में जाता हूं। मैं मीटिंग के लिए किसी ने बुला लिया, किसी बड़े आदमी ने बुला लिया कि बेटा इधर आ जाओ, तुमसे मिलना है, या ये कोई मीटिंग है बिजनेस के सिलसिले में, तब मैं दिल्ली जाता हूं। मैं दिल्ली जाके खुश नहीं हूं यार। मुझे क्या कनाडा की और यूके की कहानियां सुना रहे हो कि लंदन नहीं आ पाओगे या कनाडा नहीं आ पाओगे यार। ठीक है, आनंद विहार है बगल में, मैं आनंद विहार जाके खुश नहीं हूं, मैं मयूर विहार जाके खुश नहीं हूं, क्या बात कर रहा हूं। अब ये आपने एक पैरेलल सिस्टम वहां पे शुरू कर दिया, और आपका जो पैरेलल सिस्टम जो आपने शुरू करा है वो आपने बोल दिया कि स्पेसिफिक टू रिलीजन है। That defeats, that defeats the very purpose of a secular state. अभी तक इसके मुसलमान तो वहां पे कितने सालों से रह रहे हैं कनाडा में, अभी तक किसी को प्रॉब्लम नहीं आई। ये Justin Trudeau के अंग विशेष में खुजली हुई और उसने बोला कि मैं ये एक और शगुफा छोड़ देता हूं। अब ये चीज रुकेगी कहां पे दोस्तों? halal रेस्टोरेंट मुझे समझ में आता है, इस्लाम में आप जब तक जानवर को halal नहीं करते आप नहीं खा सकते, ठीक है जी, ये इस्लाम कहता है आप नहीं खा सकते, ये बात मैं मानता हूं, कोई बात नहीं, halal रेस्टोरेंट होने चाहिए। नमकीन के पैकेट में halal लिखा हुआ है, नमकीन कैसे हराम और halal हो सकती है यार? जूस में, चिप्स के पैकेट में। कल आज इसने बैंक कर दी, मैं आपको बताता हूं ये जो Justin Trudeau कर रहा है ना, क्यों खतरनाक है। आपको लगेगा कि मेजर साहब why you making a mountain out of a molehill, I tell you tomorrow. This leads to segregation of society. इससे सोसाइटी में बीच में दरार आती है। कैसे आती है दरार? आज आपने halal बैंक खोल दिया है, खोल दिए halal बैंक, अब उसमें मुसलमान ही जाएंगे halal बैंक में। कल आप बोलेंगे हमें halal स्कूल चाहिए बच्चों के, या तो हलाल स्कूल दो या फिर बोलो कि जो नॉन मुस्लिम वहां पे है वो भी हलाल का खाना खाएगा। कल आपके हलाल स्कूल होंगे। आप कल फिर परसों बोलेंगे कनाडा में कि हमें हलाल हॉस्पिटल चाहिए, हलाल हॉस्पिटल चाहिए। एक पूरी हलाल इकोनॉमी बन जाएगी दोस्तों। और कई जगह हो रहा है, जब जानवर हलाल करते हैं, राइट, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप जानवर हलाल करते हैं अगर आपका मजहब वो कहता है, वेरी गुड, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे as a as a Hindu I have no problem. आपको बकरा वकरा जो भी जो भी एनिमल आप खा रहे हैं, बकरा मुर्गा, तो आपको उसको हलाल करना है, वेरी गुड, आप हलाल करके जरूर खाओ, आपका मजहब कहता है, आपको माननी चाहिए मजहब की बात। लेकिन वो हलाल कौन कर सकता है? वो एक मुस्लिम मेल होगा, ठीक है। अगर मैं बाय the way जानवर को हलाल करता हूं, मेरा काटा हुआ हलाल नहीं माना जाएगा क्योंकि मैं हिंदू हूं, राइट। फिर वो एक तरीके से काटा जाएगा, एक तरीके से उसको जो भी उसका X Y Z I don't know जो भी होता है वो करा जाएगा। ये पूरा जो सिस्टम है ये बनता है हलाल। तो यानी कि जो मीट का धंधा है, राइट, और इसमें काफी हिंदू भी मुलव्विज है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो पैसा, और प्योर वेजिटेरियन हिंदू जिनके घर में लहसुन प्याज नहीं बनता वो इसका धंधा करते हैं। चलो कोई बात नहीं, आपका आपकी मर्जी यार, आपको जो करना है करो। लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आती यार, one thing which I can not understand, जो मुसलमानों के लिए जो कुरान में लिखा है वो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, लेकिन ये हलाल बैंकिंग ये तो कुरान में नहीं लिखा है। कल हलाल स्कूल बनेंगे, हलाल कॉलेज बनेंगे, हलाल अस्पताल बनेंगे, हलाल कैफेज बनेंगे। ये कॉफी हलाल है, ये चाय हलाल है, ये पानी हलाल है, ये चिप्स हलाल है, ये पॉपकॉर्न हलाल है, हलाल सिनेमा हॉल होंगे। फिर सोसाइटी को आप बांट रहे हैं। ये काम Justin Trudeau ने शुरू कर दिया दोस्तों, बड़ा खतरनाक काम है ये। Thank God India में नहीं, अब यहां पे योगी जी ने टाइट कर दिया था, और योगी जी तो वैसे भी उनको लगता है गलत है तो फिर वो, और योगी जी ने ऐसी चाबी लगाई, यहां पे यूपी में हलाल का धंधा बना रखा था लोगों ने। कुछ कुछ लोग थे जो सर्टिफिकेट देते थे, और भाई तुम हो कौन, तुम कितने पैसे ले रहे हो, क्यों ले रहे हो, तुम कुछ भी बोल देते हो, इसको हलाल, इसको हलाल, इसको हलाल। तो यहां पे ये सब बंद करा। देखो यार, मेरा सिर्फ एक चीज माननी है, ठीक है ना, you know people are selling halal shampoos, लोग हलाल शैम्पू बेच रहे हैं। अगर शैम्पू हलाल बेच रहे हैं, कल आप हलाल कंघी बेचेंगे, कल आप हलाल टूथपेस्ट बेचेंगे, कल आप हलाल जूते बेचेंगे, शर्ट, यानी कि पूरी दुनिया आधे में तकसीम हो जाएगी। और मुझे लगता है कि बड़ा खतरनाक है जो कनाडा कर रहा है ना, जो Justin Trudeau कर रहा है, ये अपने आने वाले जो अगला प्रधानमंत्री, क्यों ये तो बनेगा नहीं, अगले प्रधानमंत्री के लिए बारूद की सुरंगें लगा रहा है। ये बारूद की सुरंगें लगा रहा है और कनाडा में होगा कुछ बड़ा, आज नहीं कल नहीं, कुछ सालों के बाद। ये सोसाइटी को बांटने की साजिश कर रहा है Justin Trudeau. दोस्तों अब चलते हैं हम सवाल और जवाब पे। दोस्तों पहला सवाल ये है सैम का, ये कहते हैं जय हिंद, जय भोलेनाथ, जय हिंद सैम, जय भोलेनाथ आपको भी। क्या हमें कह सकते हैं कि यूएसए और इसराइल ईरान और अफगानिस्तान को खत्म कर देगा अगले दो तीन साल में? उसके बाद क्या पाकिस्तान, पाकिस्तान को भी निपटा देगा? Is this plan to eliminate all radical Islamic countries? नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा कोई प्लान है। मुझे नहीं लगता कि ईरान को कोई खत्म कर देगा या ईरान गायब हो जाएगा या अफगानिस्तान गा-, अफगानिस्तान को तो, अफगानिस्तान को तो अलेक्जेंडर द ग्रेट गायब नहीं कर पाया तो ये क्या ही कर लेंगे। लेकिन हाँ देखिए, मैं फिर ईरान के बारे में बताता हूँ ना, Iranis are lovely people and I have all the respect and all the love for Iranians. They are warm people, they are hospitable people, अच्छे लोग हैं ईरानी। उनकी लीडरशिप पागल है। मेरी प्रॉब्लम लीडरशिप के साथ है। मैं तो अगर मैं बता रहा हूं ये लीडरशिप चेंज हो गई ना, मैं सबसे पहले तेहरान जाऊंगा। I want to visit Iran. मैं जाना चाहता हूं ईरान में, देखना चाहता हूं, वहां पे खाना खाना चाहता हूं, मैं, मैं लोगों से मिलना चाहता हूं वहां पे। मुझे तो ईरान बहुत फैसिनेटिंग कंट्री लगती है। लेकिन जब तक ये इनके पागल ऊपर है ना, वो नहीं, तब तक नहीं। इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया उस देश का। और मुझे नहीं लगता कि ये फिनिश कर देंगे, बट यस काउंटर स्ट्राइक तो होगी यार, ये बात तय है। काउंटर स्ट्राइक होनी है, कैसे होनी है, किस सूरत में होनी है, मिलिट्री होनी है, डिप्लोमेटिक होनी है, इकोनॉमिक होनी है, मुझे नहीं पता, लेकिन जबरदस्त काउंटर स्ट्राइक होगी, चीखें निकलेंगी ईरान की, ये बात तय है। विशाल केजरीवाल की भटक, वही मिश्रा जी यही है क्या, केजरीवाल की भटकती आत्मा? ये तो उसमें भी थे ना ये भाई साहब, हमारे क्वेश्चन में पूछा था इन्होंने। Good evening sir, my name is Vishal. Vishal ji नमस्कार, आपका बड़ा खतरनाक आइडिया है केजरीवाल की भटकती आत्मा। सर आपको लगता है कि point five front is now becoming one proper as fake narratives are increasing immensely day by day, and when will Bharat show its intentions and create our own narratives? हमारे भी नैरेटिव्स क्रिएट हो रहे हैं। हमारे एक्चुअली क्या होता है कि ना, सच होता है ना, सच को हर समय देर लगती है। अगर मैं ही हूं, अगर मैं झूठ बोलूं और वो झूठ मुझे पता है कि ये झूठ बोल के आप खुश हो जाओगे तो आप बड़े खुश हो जाओगे, फूल के गुप्पा हो जाओगे। मैं सच बोलूं और मुझे पता है कि वो सच हल्का सा कड़वा है, आप उसको रेसिस्ट करोगे, तो ट्रूथ के अगेंस्ट हर समय रेसिस्टेंस होता है, ये बात। And India is facing the same problem, but we will tell the truth. There is no so called fake narrative that India is building, not at all. We want to tell the truth and we want to tell the world that this is the truth. यार आप जाके चेक कर लो, राइट? जो आप कह रहे हैं कि ये फेक नैरेटिव आ रहे हैं, ये आएंगे चुनाव तक, चुनाव तक आएंगे। मैं आपको एक और बात बता दूं, मैंने पहले भी रिपीट करा था, पहले भी बोला था दो तीन बार, आज मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, माफ कीजिएगा। विशाल जी ऐसा है ना, ये जितने भी यूट्यूबर हैं, मैं किसी यूट्यूबर विशेष का नाम नहीं लूंगा, ये जितने भी यूट्यूबर हैं बड़े बड़े, जो अब चुनाव में अचानक एक्टिव हो गए हैं और ये होना चाहिए और इस पार्टी के खिलाफ, और अचानक जो एक्टिव हो गए हैं सरकार को, मोदी जी को गालियां देने में, ठीक है, इनमें से कुछ भाई विदेश से भी आए हैं, कुछ स्वदेशी हैं, कुछ विदेशी हैं, सब मिला एक मिली जुली सरकार है जो कि गवर्नमेंट को गाली, मोदी जी को गाली।
कि वोट मत दो, बीजेपी ने ये गलत करा, ये गलत करा, ये सब माहौल बना रहे हैं, मिलियंस में इनके व्यूज आते हैं। ये सबसे बड़े प्रधानमंत्री मोदी के सपोर्टर हैं। These are the biggest supporters of PM Modi. मैं बताता हूं क्यों आपको, इनको व्यूज क्यों मिलते हैं और कौन लोग हैं जो इनके वीडियोस रोज देखते हैं, इनका सपोर्ट बेस क्या है। वही मिलियन, चार पांच दस मिलियन लोग जो रोज इनके वीडियोस देखते हैं या हफ्ते में एक दो बार इनके वीडियोस देखते हैं, राइट? वही लोग हैं। वो लोग कौन हैं? वो लोग वो हैं जो सरकार के खिलाफ हैं। अब जब वो सरकार के खिलाफ हैं तो इन्हीं के वीडियोस देखेंगे, या मोदी जी के खिलाफ हैं तो इन्हीं के वीडियोस देखेंगे, और उनका पूरा अधिकार है यार, they have every right to be for the government और अगेंस्ट द गवर्नमेंट, वो उनका मौलिक अधिकार है, उसमें आप और हम कुछ नहीं कर सकते, ना सरकार कर सकती कुछ। लेकिन प्रॉब्लम ये है, ये जितने भी यूट्यूबर्स हैं जो अभी बरसाती मेढक की तरह, ये हैं पुराने यूट्यूबर्स, लेकिन अभी बरसाती मेढक की तरह ये बाबा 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 लगातार बोलते चले जा रहे हैं। इनका देखिए बात यह है कि आप सोचिए, एक, एक मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूं, मानिए, और बड़ा घटिया एग्जाम्पल है लेकिन फिर भी समझाने के लिए बता रहा हूं आपको। मानिए कि राहुल गांधी या अरविंद केजरीवाल प्रधानमंत्री बन गए देश के, जो कि कभी नहीं हो सकता, जीवन में नहीं हो सकता, 500 साल में नहीं हो सकता, लेकिन मानिए बन गए, मान लीजिए, मैं कह रहा हूं मान लीजिए, भाई हूं आपका, मान लीजिए भाई की बात, बन गए। तो ये जितने भी यूट्यूबर हैं जिनकी साल में करोड़ों की कमाई है, करोड़ों की कमाई है, इनका पैसा तो बंद हो जाएगा। क्योंकि अगर केजरीवाल या राहुल गांधी प्रधानमंत्री बन जाते हैं तो मोदी जी ऑपोजिशन में आ गए, अपने आप ऑपोजिशन में आ गए, फिर ये मोदी जी को गाली कैसे देंगे? नहीं दे सकते ना, क्योंकि वो तो ऑपोजिशन में है। वो बोलेंगे भैया जब हम पार्टी में थे, या हम हमारी पार्टी, माफ करना, जब हमारी पार्टी पावर में थी तब तो तुम हमसे सवाल पूछ रहे थे, अब हम ऑपोजिशन में, आप भी तुम हमसे सवाल पूछ रहे हो, उनसे पूछो। तो इनका पूरा महल ढह जाएगा। ये लोग चाहते हैं, these people desperately want prime minister Modi कम से कम 10 साल के लिए। सिर्फ ये नहीं चाहते कि 2024 जीते, वो चाहते हैं कि 2029 भी जीते। तो दोस्तों ये जो बात है ना कि कोई विदेश से आया हो यूट्यूबर, या फिर पहले किसी नेटवर्क के लिए काम कर रहा हो, आजकल यूट्यूब चला रहा हो, ये सारे के सारे मुंह से मोदी जी को रोज गालियां, सरकार को रोज गालियां मुंह से, लेकिन दिल में इनके सिर्फ एक ही आवाज है। वो क्या आवाज है? कि अब की बार 400 पार, क्योंकि इनके धंधे के लिए बहुत जरूरी है अब की बार 400 पार, और ये छोड़ेंगे नहीं इसको। तीसरा है संकेत शाह जी का सवाल। हेलो मेजर सर, जय हिंद सर, जय हिंद संकेत जी। मेरा सवाल है कि सारे की सारी कॉन्फ्लिक्ट यूरोप और एशिया में ही क्यों हो रही है? हम कभी नहीं देखते कि साउथ अमेरिका में, ओशियाना में गेटिंग इन्वॉल्व। ऐसी बात नहीं है सर, साउथ अमेरिका में, South America has been unstable for the longest period of time. South America की हार्डली कोई ऐसा देश है जहां पे कू ना हुआ हो। अलग अलग किस्म के वॉर होते हैं ना, अलग अलग किस्म की कॉन्फ्लिक्ट होती हैं। हर समय रूस और यूक्रेन टाइप की थोड़ा ना हो जाएगी, वो उनका अलग मैटर है वहां पे।
वहां पे गुरिल्लाज हैं, वहां पे कम्युनिस्ट हैं, वो सरकार इसकी फेरबदल, इसको कूज बड़े कॉमन है। वहां पे hardly any stable democracy, hardly any, मतलब ब्राजील थोड़ा ढंग का है, but hardly any stable democracy. वहां पे कूद फांद होते। अफ्रीका में कितना, अफ्रीका में कितना ज्यादा कलेश है यार, सिविल वॉर हो रखा है अफ्रीका में। वो नहीं आपको मिलेगा अफ्रीका में इतना कि तंजानिया ने कीनिया के ऊपर बम गिरा दिया, ये नहीं। आपस में ट्राइबल वॉरफेयर, एक दूसरे की गर्दनें काटना, वॉर लॉर्ड्स मोगादिशु से जा रहे हैं खुली गाड़ी में बैठ के। ब्लैक हॉक डाउन आप देखना तब आपको अच्छा लगेगा। एक फिल्म है Black Hawk Down, you must watch that movie, it's a masterpiece. तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो? अगर पसंद आया ना तो इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।